इस वीडियो में हम बहुपत का विभाजन सीखेंगे क्या आपको याद है हमने बीजगनित में विभाजन कैसे करते हैं? चलिए देखते हैं माल नीचे हमारे पास साथ लड़ू है और हमें इन्हें पैकेट में दो-दो करके डालना है तो हम कुछ इस प्रकार डालेंगे तो यहां हमारे पास तीन पैकेट में दो-दो लड़ू आएंगे और एक लड़ू बच जाएगा यानि कि हमने साथ को दो से विभाजन किया तो हमें भागफल तेन मिला और शेशफल एक क्या आपको याद है? हम यहां साथ और दो को क्या कहते है यहां साथ को भाज्य और दो को भाजक कहते है अर इस विभाजन को हम साथ बराबर 2 इंटू 3 प्लस 1 भी लिख सकते है जहां साथ भाजे है और दो भाजक है और तीन भागफल है और एक शेशवल है तो यह कुछ इस प्रकार होगा भाजे बराबर भाजक इंटू भागफल प्रशेशवल आपने यहां देखा कि हम संख्याओं को एक दूसरे से कैसे विभाजन कर सकते हैं तो क्या हम इसी प्रकार बहुपद को भी विभाजन कर सकते हैं? जी हाँ, हम बहुपदों को भी विभाज़त कर सकते हैं और इस टॉपिक में हम यही सीखेंगे कि बहुपद का विभाजन कैसे किया जाता है माल लीजे, हमें PX बराबर X प्लस 3X स्क्वाइर माइनस 1 को GX बराबर 1 प्लस X से विभाज़त करना है तो पहले चरन में हम बहुपद को मानक रूप में लिखेंगे यानि कि बहुपद को घात के घटाते हुए क्रम में लिखेंगे जैसे कि PX में दो सबसे बड़ी घात है इसलिए 3X स्क्वाइर को पहले लिखेंगे उसके बाद X आएगा जिसकी घात 1 है उसके बाद माइनस 1 आएगा जिसकी घात 0 है तो अब PX का मानक रूप PX बराबर 3X स्क्वाइर प्लस X माइनस 1 आजाएगा और इसी प्रकार GX का मानक रूप X प्लस बना जाएगा अब हम PX को GX से विभाज़त करेंगे चुकि हमें भागफल का पहला पद नहीं पता है तो हम दूसरे स्टेप में भागफल का पहला पद निकालेंगे उसके लिए हम भाज़क के पहले पद को भाज़क के पहले पद से विभाज़त करेंगे तो यहां से हमें मिलेगा 3X स्क्वाइर अपॉन X अब चुकि X अंश और हर दोनों में है तो यह कैंसल हो जाएगा और यहां से हमारे पास 3X आ जाएगा जो कि भागफल का पहला पद है अब हम तीसरे स्टेप में देखेंगे कि आगे क्या करना है अब हम भागफल के पहले पद को भाज़क से गुणा करके यहां नीचे लिखेंगे तो हमें 3X स्क्वाइर प्लस 3X मिल जाएगा अब हम इन दोनों का घटा करेंगे इसके लिए अगर यहां पर प्लस का चिन है तो उसे माइनस कर देंगे और अगर माइनस का चिन है तो उसे प्लस कर देंगे जैसे कि यहां पर प्लस का साइन है तो इसे माइनस कर देंगे और यहां भी plus है तो इसे भी minus कर देंगे अब पहले दोणों पद एक दूसरे से घट कर शूने देंगे और दूसरा पद घट कर हमें minus 2x देंगे और minus 1 ऐसे ही लिख दिया जायेगा जिससे हमें minus 2x minus 1 शेष़वल मिल जायेगा अब हम शेश्वल माइनस 2x माइनस 1 को नया भाज्य कंसिडर करेंगे और x प्लस 1 से विभाज़त करेंगे अब चौथे स्टेप में देखेंगे जिसमें हम दूसरे स्टेप को रिपीट करेंगे नए भाज के पहले पद को भाजक के पहले पद से विभाजित करेंगे और यहां से हमें minus 2x upon x मिल जाएगा जिसे solve करने पर हमें minus 2 मिलेगा जो की भागफल का दूसरा पद है अब हम पाँचवा step देखेंगे अब हम भागफल के दूसरे पद को भाजक से गुणा करेंगे और यहां नीचे लिख देंगे गुणा करने पर हमें minus 2x minus 2 मिलेगा अब हम इसे घटा करेंगे तो minus plus में change हो जाएगा और हमें 1 मिल जाएगा यहां पर देख सकते हैं कि शेशवल का घाद शूने है और भाजक का घाद एक है इसलिए हम कह सकते हैं कि शेशवल की घाद छोटी है भाजक की घाद से और यहां से हमें भागफल 3x minus 2 मिल जाएगा और शेशवल 1 मिल जाएगा और हमें पता है कि 3x square plus x minus 1 भाज़े है और x plus 1 भाजक है तो हम इसे भाज़े बराबर भाज़े इंटू भागफल प्लस शेशवल भी लिख सकते हैं अब आप अपने घर पर इस सम्मेकरन का आरेचस सॉल्ट करके देखिएगा कि लेचस के बराबर आता है या नहीं अब हमने बहुपद को विभाज़त करना सीख लिया है और यह भी देख लिया है कि भाज़े बराबर भाज़क इंटू भागफल प्लस शेशवल होता है चलिए अब हम देखते हैं किसे व्यापक रूप में कैसे लिखा जाता है इसे अपनी कॉपी में लिख लें तो हमने यहाँ पर बहुपदो का विभाज़न देख लिया तन्यवाद